Hello friends and welcome to Reviewmaza. आज हम लोग बात करने वाले हैं kangen water प्यूरीफायर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, kangen water जो है एक्चुअली एक प्यूरीफायर नहीं है, ये एक alkaline water जनरेटर है, यानी कि अल्कलाइन आयोनाइजर है। यानी कि ये दोस्तों ये पानी के जो पीएच वैल्यूज है उसको ड्रेस्टिकली इम्प्रूव कर देता है, ड्रास्टिकली चेंज कर देता है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में कि ये कैसे फंक्शन करता है और क्या ये हमारे लिए ज़रूरी है और इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं और इसके अंदर की साइंस या फिर टेक्नोलॉजी क्या है और इसकी कॉस्टिंग के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं kangen water के बारे में, जो लेवल्यूक करके कंपनी है, जापानीज कंपनी कहा जाता है, वो प्रोड्यूस कर रही है ये kangen water के यूनिट्स, जिसके अंदर आपको अलग-अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स मिलते हैं, जिसकी कॉस्टिंग आप पकड़ के चलिए इंडिया में एक लाख पैंसठ हज़ार से लेके दो ढाई लाख, दो लाख साठ हज़ार रुपये तक के इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, जिसके अंदर आपको थ्री प्लेट्स सिस्टम मिलता है एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये के आसपास, और अप्रॉक्सीमेटली बोल रहा हूँ मैं। और जो फाइव प्लस प्लेट्स का जो है वो सिस्टम आपको मिलता है अप्रॉक्सीमेटली ढाई लाख रुपए के आसपास का। तो दोस्तों सबसे पहली बात, क्या आपको एक water ionizer लेना चाहिए और उसके बेनिफिट्स क्या-क्या होते हैं, और कंपैरेटिव हम लोग कंपेयर करेंगे कि अगर आप अल्कलाइन कार्ट्रिज यूज़ करते हैं तो आपको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं और उसके जो आप एक जो आयोनाइजर है उसको यूज़ करते हैं उसके आपको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली बात, alkaline water और एसिडिक water के आप, आप सब जानते ही होंगे कि जो हम लोग आर ओ water पीते हैं वो थोड़ा सा एसिडिक होता है नेचर में, because उसका जो पीएच है वो सिक्स टू सिक्स पॉइंट फाइव के रेंज में होता है। हमारे जो नेचुरल water जो होता है जिसका, जिसका पीएच हम लोग कहते हैं सेवन होता है, और जो बोरिंग water होता है उसका एट होता है, कभी-कभी ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन उसके, उसके वजह से उसका जो water कंटेंट जो होता है जिसके अंदर सॉल्ट्स ज़्यादा होते हैं, इसलिए कभी-कभी हम लोग जो टीडीएस अगर आपका थाउजेंड के आगे होगा, थाउजेंड प्लस होगा, तो उसका पीएच आपको हमेशा एट के आसपास मिलेगा। <clears throat> लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो पानी आपके बॉडी के लिए अच्छा है। ज़रूर उसका पीएच आपके बॉडी के लिए अच्छा है, लेकिन कभी-कभी water का जो टीडीएस है वो भी मैटर करता है। कई बार हमें किडनी स्टोन जैसे प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। अगर आपके पानी के अंदर कैल्शियम डिपॉजिट्स और मैग्नीशियम डिपॉजिट्स ज़्यादा होंगे तो किडनी स्टोन के प्रॉब्लम जनरेट होने की प्रॉब्लम्स बढ़ जाते हैं। तो जनरली हम लोग कहते हैं कि आप 150 टू 200 टीडीएस तक आप पानी डाइजेस्ट कर सकते हैं। अगर आप एसी में काम करते हैं तो आपको 100 टीडीएस तक पानी सफिशिएंट है। उसके ऊपर <clears throat> अगर आप हार्ड वर्क करते हैं, बहुत सारा पसीना निकलता है, तो आप 500 टीडीएस तक का पानी भी आराम से डाइजेस्ट कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये है दोस्तों, पानी में आप इंसान तो है 1000 टीडीएस का भी पानी डाइजेस्ट कर ले, लेकिन हम लोग उतना हार्ड वर्क नहीं करते, हम लोग उतना पसीना बहाते नहीं है कि आपके बॉडी को जो, जो जितने कैल्शियम और मैग्नीशियम उसके अंदर है, वो आपके स्वेट थ्रू निकल जाए या बॉडी को उतना एब्जॉर्प्शन नहीं मिल पाता है जो आपके एग्जर्शन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप एसी में काम करते हैं, स्वेटिंग बिल्कुल नहीं होता है, जो बॉडी में जा रहा है वो जो है वो डिपॉजिट्स आपके डायरेक्टली किडनी में जाके वहाँ पे वो धीरे धीरे स्टोन्स बनना चालू हो जाते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं kangen water के बारे में, तो आपको बताना चाहूँगा kangen water एक water अल्कलाइज़र है। बहुत सारे अल्कलाइज़र्स आपको मार्केट में मिल जाएंगे, लेकिन इसकी खास बात यह है ये एक जापानीज़ टेक्नोलॉजी से बना हुआ अल्कलाइज़र है और इसका जो इफेक्ट है, इसका जो ओ आर पी रेटिंग्स है वो आपको 800 तक मिल जाएगा, माइनस में 800 तक मिल जाएगा। बाकी के जो अल्कलाइज़र्स हैं वो इतना नहीं प्रोड्यूस कर पाते, वो 200-250 तक ले जाते हैं, हाइड्रोजन कंटेंट भी उनका कम होता है। लेकिन ये एक बढ़िया क्वालिटी का अल्कलाइज़र है, इसलिए इसकी कॉस्टिंग ज़्यादा है। एक्चुअली इसके अंदर जो प्लेट्स होते हैं वो बने होते हैं टाइटेनियम के, जो बहुत कॉस्टली मेटल है। ऑब्वियसली अगर आपका रॉ मटेरियल कॉस्टली है तो उसकी कॉस्टिंग आपको ज़्यादा जाएगी जाएगी। और अंदर के जो इक्विपमेंट्स हैं वो पूरी पूरी तरह से जो है वो सर्जिकल ग्रेड सर्जिकल ग्रेड के जो इक्विपमेंट्स हैं वो यूज़ किए गए हैं। जो टाइटेनियम प्लेट्स बोल दीजिए, इसके अंदर का जो water लेवल सिस्टम है वो बोल दीजिए, तो इसलिए इसकी कॉस्टिंग हाँ ज़्यादा है, बिल्कुल ज़्यादा है। बाकी के जो आप मार्केट में कई सारे अल्कलाइज़र मिल जाएंगे, बहुत सस्ते में होंगे, लेकिन वो आपको ये रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे, because उसके पीछे का जो रीज़न है कि इसके अंदर टाइटेनियम के प्लेट्स होते हैं जो एक्चुअल आयोनाइजेशन प्रोसेस को कैरी ऑन करते हैं, और वो एक हार्ट ऑफ water ionizer या water अल्कलाइज़र कह सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों इसके अंदर आपको प्रॉपर पीएच जो है 11 पीएच तक आप पानी निकाल सकते हैं, जो बहुत ही हाईली alkaline water होता है। हम लोग जनरली नाइन डेली रूटीन के लिए नाइन पीएच के लिए का जो water है हम लोग कंज्यूम कर सकते हैं। जिनको अल्कलाइन डाइट कंज्यूम करना है वो डाइट के हिसाब से 11 पीएच तक का पानी आप कंज्यूम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात मैं कहता हूँ, हम लोग कार्ट्रिज से भी हम लोग एक eleven nine point five to ten pH तक हम लोग पानी निकाल सकते हैं। लेकिन जो एक आयोनाइज़र का जो बेसिक फंक्शन ये है कि आपका जो water होता है वो हेवीली चार्ज्ड आयोनाइज्ड water होता है, उसके साथ ही साथ में उसमें हाइड्रोजन एटम्स भी होते हैं, एज वेल एज आपका जो ओ आर पी है वो हेवीली नेगेटिव होता है, जो ऑक्सीडेशन, जो हम लोग जिसको बोलते हैं ऑक्सीडाइजेशन रिटेंशियल पोटेंशियल, जिसकी वजह से आपकी बॉडी की जो एंटी एजिंग फैक्टर्स है वो हाईली एक्टिवेट हो जाती है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी एजिंग जो है वो रिवर्स हो जाती है। आपकी बॉडी में जो जो डिटॉक्सिफिकेशन जो होता है वो हाइड्रोजन का काम होता है, जो आपके बॉडी में डिटॉक्सिफिकेशन करता है, जो टॉक्सिन्स है उसको वो बाहर इजेक्ट कर देता है।
इसीलिए दोस्तों जो आयनाइजर होता है वो ऑब्वियसली बेहतर परफॉर्म करता है किसी भी कार्ट्रिज के कंपैरेटिवली। लेकिन दोस्तों जैसे मैं कहता हूँ आपको, इसके अंदर आपको साथ ही साथ आप एसिडिक water भी निकाल सकते हैं। एसिडिक water का क्या बेनिफिट होता है दोस्तों कि आप इसको यूज़ कर सकते हैं फ्रूट्स वॉश करने के लिए, वेजिटेबल्स वॉश करने के लिए। आप हाईली एसिडिक water अगर यूज़ करेंगे, इसमें आप पाँच पीएच और तीन पीएच तक आप एसिडिक water निकाल सकते हैं, जो पानी आप फ्रूट्स वॉश करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपका जो बॉडी में पेस्टिसाइड्स होंगे, सॉरी आपके फ्रूट्स के ऊपर जो पेस्टिसाइड्स हो गए, केमिकल्स हो गए, वो पूरी तरह से रिंस ऑफ हो जाते हैं। और ये एक बेहतरीन इफेक्टिव टेक्निक हो सकता है। मैंने कई ये भी सुना था कि किसी किसी पर्सन को जो डायबिटिक पेशेंट था, उसने रेगुलरली, उसके पैर में गैंगरिंग हो गया था, उसने रेगुलरली kangen water कंज्यूम किया और उसने पैर पे शायद वो एसिडिक water स्प्रे किया, उसकी वजह से उसका गैंगरिंग ठीक हो गया, यहाँ तक मैंने देखा था। और ये काफ़ी मतलब अच्छी बात है। अगर देखिए दोस्तों, बॉडी में हमारे अगर हम लोग alkaline water कंज्यूम करेंगे तो उसके जो बेनिफिट्स है आपको स्टार्टिंग में बहुत अच्छे मिलेंगे, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी मिलेंगे, उसका बेनिफिट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, सही बात है। लेकिन अगर आप डेली रूटीन पे अगर उसको कंज्यूम करेंगे तभी आपको उसका बेनिफिट ज़्यादा मिल सकता है। ऑब्वियसली इतना आप ढाई लाख और डेढ़ दो लाख रुपए तक हम लोग जनरल पब्लिक इसको अफोर्ड नहीं कर पाते, लेकिन अगर मतलब आपको एक हेवीली अल्कलाइन डाइट की ज़रूरत है तो आप ऑब्वियसली इसको प्रेफर कर सकते हैं। स्टिल आई से इसका कॉस्टिंग ज़्यादा है ऑब्वियसली है, लेकिन because of the I should say the equipment that is used inside, maybe because of the titanium plates that are used, उसकी कॉस्टिंग ज़्यादा जाती होगी। Still it is a premium segment product at till date. आगे जाके पता नहीं शायद कोई कॉम्पिटिटर आ भी जाए इस लेवल का, लेकिन इनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत ही ट्रिमेंडस है। जो ये लोग जो कहते हैं, जो चेन सिस्टम है, चेन सिस्टम भी नहीं कह सकते। अगर आप मशीन लेते हैं, बाद में अगर आप किसी और को रिकमेंड करते हैं तो ऑब्वियसली आपको कुछ पार्ट ऑफ कमीशन दिया जाता है। इनका डायरेक्टली कोई सेल्स आउटलेट आपको देखने को मिलेगा नहीं। तो ये बेहतरीन प्रोडक्ट है अगर आपको एक लेना है हाउस के लिए। ऑब्वियसली इसमें से आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा alkaline water का। और मैं कहूँगा कि एक हाई, एक अगर आप कोई स्टैंडर्ड कंपनी या ब्रांड देख रहे होंगे कोई जो alkaline water के अंदर होगा, तो यस it is kangen. और आप अगर देखेंगे फॉरेन कंट्रीज़ में, अमेरिका में या फिर तो लोग, people are literally going crazy for this thing, they are crazy about kangen water. I don't know how, but kangen is performing very well. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आपको मैंने दी हुई इन्फॉर्मेशन सफिशिएंट लगी होगी तो प्लीज़ एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको कोई रिक्वायरमेंट होगी kangen water की तो आप प्लीज़ कमेंट में मुझे दीजिएगा, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा। इसमें से आपको एक अच्छा प्रोडक्ट दिलाने की कोशिश ज़रूर करूंगा। Thank you very much दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।